प्यारे बच्चों, गुड मॉर्निंग। kirmich ki gend पाठ हमने समाप्त कर लिया है पहले ही, और इसका वीडियो जो है मेरे यूट्यूब चैनल पे उपलब्ध है, वहाँ से जा कर के आप देख सकते हैं दोबारा। पुस्तकें क्योंकि उस समय उपलब्ध नहीं थी और अब जाके उपलब्ध हुई है, तो पहले आपने पीडीएफ फॉर्मेट पे इस बुक को पढ़ा है, अब आपके पास बुक उपलब्ध हो चुका है। तो इस बुक में कुछ एक्टिविटीज़ हैं जो कि हम देखेंगे और करेंगे। आइए हम शुरुआत यहाँ से करते हैं। पहचान। मान लो तुम्हारा कोई खिलौना घर में ही कहीं खो गया है। तुमने अपने साथियों को घर पर बुलाया है ताकि सब मिलकर उसे खोज लें। तुम अपने खिलौने की पहचान के लिए अपने साथियों को कौन-कौन सी बातें बताओगी, लिखो। तो यहाँ पे मान लीजिए कि आपका एक खिलौना खो गया है और आप अपने दोस्तों को बुलाते हैं और आप चाहते हैं कि आप उस खिलौने की विशेषता अपने दोस्तों को बताएँ और उसके आधार पे आपके दोस्त आपकी मदद करें उसे ढूँढने में। तो चलिए खिलौने की पहचान बताते हैं। मान लीजिए कि आपका खिलौना जो है वो गुड़िया है, ठीक है, तो उसकी पहचान आप कैसे बताएँगे? उसकी पहचान हम इस तरीके से बता सकते हैं। मान लो कि वह खिलौना गुड़िया है, पहचान के लिए मैं अपने साथियों को बताऊँगी कि यह जापानी गुड़िया है जो बिजली से नाचती है, वह गुलाबी फ्रॉक पहनी है, उसके बाल घने लंबे और काले हैं, उसकी आँखें इस समय बंद होंगी। ठीक है, तो इस तरीके से आप बता सकते हैं अपनी गुड़िया के बारे में अपने दोस्तों को। अब आते हैं इस वाले पे। कहाँ? सामने की क्यारी में भिंडियों के ऊंचे ऊंचे पौधे थे। एक और सीताफल की घनी बेल फैली हुई थी। सीताफल की बेल होती है और भिंडी का पौधा। बताओ और कौन-कौन सी सब्जियाँ बेल और पौधे पर लगती है। ठीक है, तो यहाँ हमें बताना है। तो बेल पर लगने वाले सब्जियों में हम कह सकते हैं कद्दू, तोड़ी, करेला, ककड़ी, मटर। ठीक है, और पौधे पे लगने वाले सब्जियाँ में हो गया जैसे टमाटर, बैंगन, मिर्च, पपीता इत्यादि। तो इस तरीके से आप लिख सकते हैं। ये जितना भी हम अभी एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, जो भी अभ्यास कर रहे हैं, ये आपको बुक में ही लिखना है। जहाँ जगह दिया गया है, स्थान दिया गया है, यही लिखना है। ठीक है, इसके बाद आते हैं यहाँ पे।
तरह तरह की गेंदें। गेंदों के अनेक रंग रूप होते हैं। अलग अलग खेलों में अलग अलग प्रकार की गेंदों का इस्तेमाल किया जाता है। नीचे दी गई जगह में खेलों के अनुसार गेंदों की सूची बनाओ। यानी कि क्रिकेट। क्रिकेट गेंद को हम kirmich ki gend से खेलते हैं। kirmich यानी कि एक खास तरह का एक कपड़ा होता है, मोटा कपड़ा, उससे बनाया जाता है, ठीक है, क्रिकेट का गेंद। अब इसके बाद और हम क्या-क्या खेलों के नाम लिख सकते हैं, यानी कि हमें लिखना है यहाँ पे खेलों के नाम और उन खेलों में इस्तेमाल होने वाले गेंदें, ठीक है, किससे बनती है वो यहाँ हमें लिखना है। तो दूसरा हम लिख सकते हैं हॉकी, रबड़, यानी कि हॉकी की गेंद रबड़ से बनती है, ठीक है। और लिख सकते हैं हम यहाँ पे फुटबॉल, वो चमड़ा, यानी कि चमड़े की गेंद से बन, चमड़े की गेंद होती है, है ना, तो कैसे बनता है वो चमड़ा, ठीक है। और लिख सकते हैं आप वॉलीबॉल, वॉलीबॉल कैसे बनता है, चमड़ा से, तो चमड़ा लिख दीजिए। और हम खेलों में लिख सकते हैं टेनिस, टेनिस की गेंद किससे बनती है, प्लास्टिक से, तो यहाँ प्लास्टिक लिख सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। चीक सरकंडे से भी बनती है और तिलियों से भी, ठीक है। सरकंडे से और क्या-क्या बनती है अपने आसपास पता करो और लिखो, ठीक है। तो यहाँ पे हमें देखना है और देख करके लिखना है सरकंडे से और क्या-क्या बनती है। जैसे सूप, हर किचन में एक सूप होता है, ठीक है, वो सूप लिख सकते हैं, वो सरकंडे से ही बनती है। उसके बाद यहाँ पे आप चटाई लिख सकते हैं। गांव घरों में आपने देखा होगा चटाई जो हम इस्तेमाल वहाँ करते हैं, और हो सकता है कि शहरों में भी आप बहुत जगह पे देखेंगे, तो चटाइयाँ भी सरकंडे से बनती है। कलम, कलम भी बनती है। इसके बाद टोकरी, टोकरी भी सरकंडे से बनती है। तो इस तरीके से हम यहाँ लिख सकते हैं। अब आते हैं यहाँ पे एक दो तीन। दिनेश ने तिमंजिली इमारत की ओर देखा। जिस इमारत में तीन मंजिलें हों उसे तिमंजिली इमारत कहते हैं। बताओ इन्हें क्या कहेंगे। जिस मकान में दो मंजिलें हों उसे क्या कहेंगे, दो मंजिला मकान, ठीक है। जिस स्कूटर में दो पहिए हों उसे कहेंगे दो पहिया स्कूटर। जिस झंडे में तीन रंग हो उसे कहेंगे तिरंगा झंडा। जिस जगह पर चार राहें मिलती हों उसे कहेंगे चौराहा। जिस स्कूटर में तीन पहिए हों उसे कहेंगे तिपहिया स्कूटर, ठीक है। तो ये सारे अभ्यास आप यहाँ पे पुस्तक में ही लिखेंगे, लिख के मुझे दिखाएंगे।